दोस्तों नमस्कार, STUDY Portal में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम एसएसटी का पेपर सोल्व करेंगे हरियाणा HTET के TGT में, जो 6 तारीख को मॉर्निंग में हुआ था। थोड़ा सा टाइम लगा क्योंकि क्लासेस का बर्डन ज्यादा रहता है, CTET से लेकर के KVS और अलग-अलग प्रकार की जो क्लासेज होती थी, हालांकि कुछ क्लासेज अब कम हुई हैं, लेकिन KVS के इंटरव्यूज के बैच और एसएससी और बैंकिंग की क्लासेज ज्यादा हैं, तो इस वजह से थोड़ा टाइम कल नहीं लग पाया। कुछ गला खराब था, मुझे लगा चलो एक दो दिन में बना देंगे। तो आज कॉमन पेपर भी सोल्व करके डाल दिया गया है। HARYANA GK के वो क्वेश्चन भी सोल्व किए हैं जो लोग नहीं कर पा रहे थे, दो तीन क्वेश्चनों पे डाउट था। तो अब ये एसएसटी के पोर्शन को देखते हैं और यहाँ सिर्फ ANSWER KEY नहीं बल्कि उसको एक बार डिस्कस करेंगे पेपर को अच्छे से। Study Portal provides material for all competition exam. जितने भी कंपटीशन एग्जाम आपके टीचिंग लाइन में है, सभी प्रकार के नोट्स हम लोग बाई कोरियर ऑल India में प्रोवाइड करवाते हैं। HTET हो या CTET हो, DSSSB हो या KVS हो, MPTET है, यूपी टेट या सुपर टेट या तेलंगाना, सभी ऑल ओवर India में नोट्स जाते हैं। आप लोग भी ऑर्डर कर सकते हैं इस नंबर पे। अच्छा, दूसरी बात, अब आंसर तो आप लोगों को मिल ही गया होगा, ज्यादातर साइट्स के ऊपर साथियों ने डाल भी रखे हैं, लेकिन आज हम इसको डिस्कस थोड़ा सा करेंगे और हम चाहते हैं कि ANSWER KEY को इस तरीके से आप तैयार कीजिए कि आप लोगों को बोर्ड के ANSWER KEY देखनी भी ना पड़े और आपका जो रिजल्ट है, जो आज आपने सोचा है, एक नंबर भी कम ज्यादा ना हो। तो थोड़ा सा शुरुआत करते हैं सबसे पहले पोर्शन से। क्वेश्चन नंबर एक, वर्ष जिसमें गांधी जी को देशद्रोह के आरोप, आरोप में गिरफ्तार किया गया था, वो बताना है आपने। अच्छा, ज्यादातर बच्चे इसका आंसर है ना 1920 लगा रही हैं, हालांकि 34-44 तो हो नहीं सकता क्योंकि उससे पहले गांधी जी गिरफ्तार हो चुके थे, बट ज्यादातर बच्चे इसका आंसर बी लगा रहे हैं। बट दोस्तों बी नहीं है। मुद्दा देखिए आप लोग, गांधी जी तो गिरफ्तार 20 में भी हुए थे, 19 में भी गिरफ्तार हुए थे। गिरफ्तारी का मुद्दा नहीं है, मुद्दा है कि चार्जेस ऑफ सेडिशंस, देशद्रोह के आरोप लगे थे। उससे पहले आरोप देशद्रोह के नहीं थे, उससे पहले अंग्रेजों के खिलाफ हिंसा भड़काना या फिर दूसरे आरोप लगते थे। तो ये सेडिशन चार्जेस जो हैं वो गांधी जी के ऊपर जो आरोप लगे थे वो 1922 का टाइम है। मैं आपको थोड़ा सा और प्रूफ दे देता हूं। 10 मार्च 1922 को गांधी जी को बॉम्बे, जिसे नई मुंबई कहते हैं आज के समय, वहां गिरफ्तार किया गया था। और जब उन्हें नई मुंबई के कोर्ट में पेश किया गया तो अंग्रेजों ने उन्हें 6 साल की सजा दी थी। तो यहां फैक्ट के हिसाब से आंसर दीजिए, तुक्के मारने की कोशिश मत कीजिए, आंसर आपका तभी ठीक रहेगा। आंसर रहेगा 1922, डेट है 10 मार्च 1922, 6 साल की सजा भी गांधी जी को इसमें हुई थी। दूसरा क्वेश्चन है, जटिल समानता का विचार किसने प्रस्तुत किया था? जटिल समानता का विचार दोस्तों माइकल वाल्जर ने प्रस्तुत किया था। जटिल समानता यानी कॉम्प्लेक्स इक्वलिटी जो आइडिया है वो माइकल वाल्जर का था और उन्होंने इस स्टेटमेंट को कब दिया था, कई बार इसका डेट पूछ लेते हैं, तो यहां मैं आपको डेट भी बता देता हूं। तो इसकी डेट रहेगी 1983।
पहली बात, ये ये किसको फैक्ट के हिसाब से देखिए आप लोग। क्वेश्चन नंबर तिरानवे, नाइन्टी थ्री, प्रति व्यक्ति आय से क्या अभिप्राय है? प्रति व्यक्ति आय क्या होता है? प्रति व्यक्ति आय का आपको सीधा सा पता है, एनएनपी डिवाइडेड बाय पॉपुलेशन। यानी देश के अंदर आप देखते हो जो प्रति व्यक्ति आय है, देश के अंदर जो कंप्लीट नेशनल इनकम होती है उसको जब हम जनसंख्या से बांटते हैं तो ऑटोमेटिकली आप मान लिया आपके परिवार में एक हजार रुपए हैं और आप लोग टोटल जो लोग हैं वो घर में कितने हैं, घर में टोटल लोग आप पांच हैं, तो इनकम क्या रहेगी, उसको डिवाइड ही करेंगे ना पॉपुलेशन के हिसाब से। तो यहां आपका आंसर रहेगा दो। क्वेश्चन नंबर 94, भारत में लिंगानुपात क्या दर्शाता है? पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या को कितने पुरुषों पर, 1000 के आधार पर हम रेशियो बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर 95, भारत में अंतिम ऋणदाता कौन है? यहां भी बच्चों ने आंसर गलत दे रहे, जैसे इस बच्चे ने दे रखा है एसबीआई। नहीं दोस्तों, एसबीआई नहीं होता है। India के अंदर lender of the last resource, lender of the last resource यानी अंतिम ऋणदाता भारत के अंदर आरबीआई होता है, क्योंकि आरबीआई ही है जो भारत के अंदर बैंकों को ऋण देता है। आरबीआई भारत के अंदर बैंकों को ऋण देगा और बैंक जो है वो ऋण किसको देंगे, आगे जाकर के जनता को ऋण देते हैं। तो यहाँ जो आपका आंसर है वो आपका आंसर इस हिसाब से होना चाहिए ताकि राइट निकल जाए। तो भारत में जो अंतिम ऋणदाता है, lender of the last resort जो है वो आरबीआई को माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 96, शिवाजी की शाही अश्व सेना कहलाती थी, क्या कहलाती थी? शिवाजी की शाही अश्व सेना यानी रॉयल जो घोड़ों की सेना थी उसे क्या कहा गया? जैसे इस बच्चे ने दे रखा दबीर, इसमें आंसर नहीं होगा। दोस्तों शिवाजी के पास दो प्रकार की सेना होती थी, एक होती थी बारगीर और एक होती थी सिलहदार। बारगीर और सिलहदार दो प्रकार की शिवाजी के पास घोड़ों की सेना होती थी, लेकिन इसमें एक अंतर है। सिलहदार जो है उसमें जो घोड़े होते थे वो लोगों के खुद के होते थे, प्राइवेट होते थे। जैसे आप किसी शिवाजी की सेना में थे तो आपके खुद के घोड़ों को आप लोग लड़ने ले जाते थे, राजा के घोड़े नहीं होते थे। लेकिन जो बारगीर है, बारगीर में राजा की तरफ से घोड़े दिए जाते थे। तो इसने क्या कहा, शाही अश्व सेना। शाही अश्व सेना कौन सी होगी, जिसमें राजा खुद घोड़े देगा सैनिकों को, और सिलेदार में सैन लोग जो हैं वो खुद अपने घोड़े लेकर राजा को सपोर्ट करने जाते थे। तो वैसे तो राजा की सेना में दोनों ही होते थे अश्व सेना में, लेकिन शाही सेना जिसमें राजा घोड़े प्रोवाइड करवाता था। तो यहाँ जो आपका आंसर रहेगा वो आपका आंसर रहेगा ये वाला, ए वाला। तो इन क्वेश्चन यानी मैं चाहता हूं कि आप लोगों को थोड़ा इस तरीके से, जिन बच्चों का एसएसटी का हमने क्लासेस इफ्ती बार भी लिया था, पहले भी हमेशा चलता रहता है, हम चाहते हैं कि बच्चे को एक एक चीज का पता चले ताकि आने वाले एग्जाम में भी काम आए और इस बार का भी आपका डाउट क्लियर हो जाए। तो ये क्वेश्चन आप देख लेना है। वैसे दोनों ही शिवाजी की अश्व सेना थी, बट यहाँ शाही का जिक्र है तो ए आंसर रहेगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 97 की तरफ।
निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए, यानी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपने इन घटनाओं को देखना है या फिर आपने रखना है। तो यहाँ आप देखो क्या है, सबसे पहले वेवेज योजना पर, वेवेल योजना पर विचार विमर्श हेतु शिमला सम्मेलन, भारत शाही, भारतीय शाही नौसेना का विद्रोह, कैबिनेट मिशन का आगमन या मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्रवाई। अब देखिए इस क्वेश्चन में मेरे हिसाब से जरा सी भी मुश्किल नहीं है, क्योंकि इस क्वेश्चन को जो ऑर्डर दिया गया है उसी ऑर्डर में रखा गया है। वैसे तो इसका आंसर आपका ये रहेगा, लेकिन मैं थोड़ा सा इसको बता देता हूं। वेवेल योजना की जहां तक बात है, वेवेल योजना तो 1945 में थी, यहां जो आपका आंसर है वो तो आपका है 1945, लेकिन 1945 तो वेवेल योजना है। ये जो तीनों नीचे के जो तीनों हैं, ये तीनों के तीनों 1946 में है। अब पहले की बात करेंगे, शाही नौसेना, शाही नौसेना का विद्रोह कब हुआ था? 18 फरवरी 1946 को हुआ था। कैबिनेट मिशन की जहां तक बात है, कैबिनेट मिशन भारत के अंदर जो आया था दिल्ली के अंदर, वो 2 अप्रैल 1946 को। और मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस यानी डायरेक्ट एक्शन डे आजादी से ठीक एक साल पहले, आजादी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मिली, तो एक साल पहले 15 अगस्त से ठीक पहले, तो इसका मतलब एक साल 16 अगस्त 1946, तो ये आपका ऑटोमेटिकली इससे बाद होगा। तो यहाँ घटनाओं को क्रम ऐसे ही है जैसे इसमें दिया गया है, तो आपको जरा सी भी मेहनत नहीं करनी है। अब क्वेश्चन है 98, उन्नीस, टोटल में अठानवे वाला, पृथक निर्वाचक मंडल भारत में सर्वप्रथम कब लागू किया गया? The separate electorate was first introduced in India. Bharat के अंदर कब लागू किया गया? भारतीय परिषद अधिनियम 1909, इसे मार्ले मिंटो एक्ट भी कहते हैं। अंग्रेजों ने मुस्लिम लीग जब बनवाई 1906 में, उसके बाद भारतीय मुसलमानों को खुश करने के लिए अंग्रेजों ने ये कानून लाया था, जिसमें मुसलमानों को धर्म के आधार पर पॉलिटिकल राइट दिए गए थे। अगर कोई मुस्लिम इलेक्शन चुनाव लड़ता था तो उसको मुस्लिम वोटर ही वोट दे सकते थे। इसमें भारत का जो धार्मिक बंटवारा था वह यहां से होना शुरू हो गया था। एक प्रकार से नए एक पाकिस्तान की नींव यहां पर प्रैक्टिकली रखने की तैयारी कर दी गई थी। क्वेश्चन नंबर 99, बारदोली छीड़ा नामक स्थानीय तूफान कहां पर आता है? बारदोली छीड़ा जो तूफान है दोस्तों वो असम के इसके अंदर रहेगा, असम आंसर। 100 क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के संघर्ष के निमित्त घटनाओं का कालानुक्रम व अनुसार व्यवस्थित आपको करना है। तो इसमें आपको किस तरीके से करेंगे? सबसे पहले आपको पता है कि मेरठ में विद्रोह हुआ, फिर आपका नसीराबाद में हुआ, फिर आपका लखनऊ में हुआ, फिर आपका झांसी में हुआ। तो इसके अकॉर्डिंग आपका आंसर रहेगा दो, A D B C. Question number 101, निम्नलिखित में से कौन सा लौह इस्पात संयंत्र रूस के सहयोग द्वारा विकसित किया गया। किसके द्वारा? रूस के द्वारा। कौन सा किया गया? भिलाई। भिलाई को रूस की मदद से शुरू किया गया और इसके अंदर राउरकेला जो है इसे जर्मनी की मदद से लगाया गया और जो दुर्गापुर वाला है वो ब्रिटेन की मदद से लगाया गया। तो यहां आपका आंसर रहेगा भिलाई, रसिया। अब क्वेश्चन नंबर 102, एक सौ दोवां क्वेश्चन, 102 में करेवास क्या है? करेवास है क्या दोस्तों? इसमें भी बच्चे कई बार आंसर गलत दे रहे हैं। करेवास जो है वो उपोषण घास के मैदान है। ये घास के वो मैदान है जो आमतौर पर कुछ ऐसे स्पेशल एरिया में है। इसका अगर आंसर आप ध्यान से देखना चाहो तो ये वो मैदान है जो झेलम और उसकी सहायक नदियों के आसपास है। हालांकि एरिया तो जम्मू का ही है, बट यहाँ जनजाति है, जनजाति नहीं हो सकता। जम्मू कश्मीर के क्षेत्र के अंदर झेलम और उसकी सहायक नदियों के आसपास का जो एरिया है उस घास के मैदानों को, एग्रीकल्चर ग्राउंड्स को यह कहा जाता है क्रेवास। अब कालाहांडी व संबलपुर प्रमुख रूप से किसके लिए फेमस है? बॉक्साइट के लिए फेमस है। निम्नलिखित में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? इनमें से क्या सही सम्मिलित नहीं है? भारत का महान्याय अटॉर्नी जनरल ऑफ India बिल्कुल सही है। नियंत्रण, भारत का नियंत्रण मालिक यानी CAG controller and auditor general ये भी सही है। भारत का निर्वाचन आयोग 324 आर्टिकल ये भी सही है। तो यहाँ आपका आंसर रहेगा ये, इसमें नहीं है क्योंकि आर्टिकल तीन सौ के सैंतीस के अंदर 337 में एंग्लो इंडियंस का जिक्र है, अनुसूचित जाति आयोग का जिक्र नहीं है। क्वेश्चन नंबर 105, 105 में अगर हम देखते हैं तो यहां कहा गया कि कौन सा सम्मिलित नहीं है। जैथ्रोटूल बीज बुआई बिल्कुल सही आविष्कार किया था, चार्ल्स टाउनसेंड ने चक्रीय फसल का किया था और रॉबर्ट बैकवेल पर ये गलत रहेगा इसमें। तो यहां आपका आंसर आपका ये आएगा क्योंकि ये इसमें यहाँ पे गलत था, तो ये आपका आंसर इसमें बन जाएगा। आर्थर यंग ने केमिकल फर्टिलाइजर का किया था, ये भी आपका सही है, तो यहां आपका आंसर रहेगा 3। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 106 की तरफ। 105 हो चुके हैं, क्वेश्चन नंबर 106, भारत की जनगणना जो है 2011 के जो अंतिम आंकड़े थे उनके अनुसार भारत की पुरुष व महिला साक्षरता बतानी है। अब इसमें देखते हैं अस्सी पॉइंट एट नाइन, इक्यासी पॉइंट एट नाइन, अस्सी पॉइंट सिक्स नाइन, इक्यासी पॉइंट एट नाइन। अगर इस क्वेश्चन को आप ठीक से देखते हैं तो जहां तक हमें पता है या हमने देखा भी है, सर्च भी किया आज जब डाउट हुआ, तो इसमें कोई भी ऑप्शन ठीक नहीं है। यहां पर डाटा सफिशिएंट नहीं है, कोई भी ऑप्शन इसका सेट नहीं होता है। अगर टोटल रूप से देखें तो जो कंप्लीट जो जनगणना साक्षरता थी वो तो थी चौहत्तर पॉइंट जीरो चार। अब यहां महिला और पुरुषों की पूछी इसने, पुरुषों और महिला की जो थी वो बयासी पॉइंट वन चार और महिलाओं की थी पैंसठ पॉइंट चार छह। तो eight two one, eight two point one four और एट टू इसमें कहीं भी नहीं है, एट टू पॉइंट वन फोर इसमें कहीं भी नहीं है। और महिलाओं की sixty five point four सिक्स, सिक्सटी फाइव पॉइंट फोर वो भी इसमें कहीं नहीं है। तो इसमें आप लोग जो आंसर ले सकते हैं, क्योंकि अगर राइट आंसर तो इसमें है ही नहीं, और ये जनगणना वाला तो ऐसा है जो 10 साल पहले, 7 8 9 साल पहले जो जनगणना हो गई है उसके अंदर बोर्ड को डाटा मेरे हिसाब से गलत नहीं करना चाहिए था, यहाँ पे कुछ ना कुछ भूल हुई है। अब इस क्वेश्चन का आंसर अगर आप देखेंगे तो ये तो आंसर आप नहीं दे सकते 80 वाला, तो, तो कम से कम 82 अगर नहीं जा सकते हैं तो 81 के आसपास आप रहिए, और इसमें से जो भी आपको आंसर ठीक लगे, मैं इसके बारे में कुछ मेरे हिसाब से नहीं कहना चाहूंगा क्योंकि राइट डाटा इसमें कोई है ही नहीं, बोर्ड के अंदर दे रखा है, आप कोई भी आंसर चुन सकते हैं, जैसा भी आंसर देंगे वो वो उनके भरोसे होगा, हो सकता है कि रेट वेट लग जाए इसके ऊपर। क्वेश्चन नंबर 107, कौन सा वर्ष भारत की जनसंख्या के महान विभाजक के रूप में माना जाता है? Which year is known as the year of great division for India, India's population? तो इसमें आपका आंसर रहेगा विभाजक के रूप में 1921 को माना जाता है। निम्नांकित में से कौन से उदार लोकतंत्र के लक्षण हैं? उदार लोकतंत्र के लक्षण कौन से होते हैं? एक से अधिक राजनीतिक दलों में राजनीतिक सत्ता के लिए मुक्त प्रतिस्पर्धा, बिल्कुल कंपटीशन अगर होगा पॉलिटिकल पार्टीज में तो ठीक रहेगा। राजनीतिक पद किसी विशेषाधिकारी वर्ग तक सीमित न हो, ठीक है। सार्वजनिक वयस्क मताधिकार पर आधारित नियतकालीन चुनाव होने चाहिए, तो चौथा इसमें आंसर गलत हो जाएगा, यहाँ पर आपका आंसर रहेगा ए, पहला दूसरा तीसरा सब ठीक है। क्वेश्चन नंबर 109, निम्नांकित में से कौन से संघीय शासन प्रणाली के लक्षण है? संघीय शासन प्रणाली में क्या होता है? संविधान की सर्वोच्चता, संघीय के अंदर संघ की इकाइयों के बीच शक्तियों का पृथक्करण, द्विसदनीय संघीय विधायिका का अस्तित्व है। तो यहाँ मुझे तीनों ही लग रहा है, तो इसमें आपका सी रहेगा, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 110, 109 आपके हो चुके हैं, अब 110 में चलते हैं। निम्न में से कौन सा युग्म गलत है? इसमें से कौन सा जोड़ा है जो गलत है, यानी जो ठीक नहीं है? चक्रवात हिंद महासागर में आता है, सही है। विलेज ऑस्ट्रेलिया के, विली विलेज ऑस्ट्रेलिया, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में, बिल्कुल सही है। टाइफून पूर्वी अटलांटिक, ये गलत हो जाएगा। टाइफून जो है वो पूर्वी अटलांटिक में नहीं है, टाइफून जो है वो वेस्टर्न पैसिफिक में है। वेस्टर्न पैसिफिक को लेटेस्ट 7 अगस्त 2006 को आया था, तो इसका मतलब यहां गलत हो जाएगा, ये भी ऑटोमेटिकली ठीक है, तो यहां आपका आंसर रहेगा 3, ये आपको आंसर लेना है। क्वेश्चन नंबर 111, निम्नलिखित में से कौन से चिंतक लोकतंत्र के विशिष्ट वर्ग सिद्धांत से संबंधित हैं? कौन से चिंतक हैं जो लोकतंत्र के विशिष्ट वर्ग सिद्धांत से संबंधित हैं? Elite theory of democracy, elite theory of democracy से जो है वो इन तीनों का ही संबंध है, तो यहां आपका आंसर रहेगा ए। क्वेश्चन नंबर 112, किस प्रकार की बेरोजगारी के में एक व्यक्ति कार्यरत प्रतीत होता है किंतु उत्पादन में उसका योगदान नगण्य होता है? आदर्श है।
जो डिसग्यूज्ड है, जो हिडन अनएम्प्लॉयमेंट है, उसमें ये होता है। जैसे एग्रीकल्चर में देखोगे, अगर पांच लोग एक घर में हैं और पांचों लोग एक एग्रीकल्चर कर रहे हैं तो भी प्रोडक्शन उतना ही होगा, और पांच में से अगर एक व्यक्ति कहीं नौकरी चला जाता है तो चार के अंदर भी प्रोडक्शन उतना ही हो जाता है। क्योंकि अगर आप पांच व्यक्ति घर में हो और उतनी ही खेती करते हो और उतनी फसल पैदा होती है तो चार लोग भी उतनी फसल पैदा कर लेंगे, तीन लोग भी उतनी फसल पैदा कर लेंगे, दो और एक भी उतनी कर लेंगे, क्योंकि आजकल मैकेनिकल एग्रीकल्चर चल रहा है। तो यह बेरोजगारी जो है, जो हिडन बेरोजगारी, जो अदृश्य है, डिस्गस्ट है, वो इसका आंसर रहेगा, जहां कोई फर्क नहीं पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 113, आईसीएआर की फुल फॉर्म बतानी है, Indian Council of Agriculture Research, ये आपका इसमें आंसर रहेगा 113 का। अब 114 क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी घटना इटली की 1848 की क्रांति के दौरान घटित हुई थी? नहीं पूछा, नहीं हुई थी पूछा था। तो यहां नहीं के हिसाब से जो आपका आंसर आना चाहिए वो इसमें क्या रहेगा? कौन सी चीज है जो हुई थी? लाल कुर्ती दल का नेपल्स, ये तो हुआ था। सिसिली राज्य में संविधान की घोषणा हुआ था। रोम में गणतंत्र प्रकार की सरकार की, ये नहीं हुआ था। ये आपका इसमें आंसर गलत आ जाएगा। तो यहां जो आपका आंसर है वो ये रहेगा, ये तो ऑटोमेटिकली उस समय हुआ ही था। क्वेश्चन नंबर 115, नीलगिरी, अन्नामलाई व पालनी पहाड़ियों पर पाए जाने वाले समशीतोष्ण वनों को क्या कहा जाता है? यहां ज्यादातर बच्चे मैंग्रोव आंसर देते हैं, बट मैंग्रोव नहीं, इसका आंसर 16 वन रहेगा। एक इसके ऊपर ज्यादातर बच्चों को डाउट है। मैंग्रोव जो है वो अलग क्षेत्र के वनों को माना जाता है, नीलगिरी के क्षेत्र के लोगों वनों को नहीं कहेंगे आप लोग। 116, निम्नलिखित में से कौन सी एक अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्या नहीं है? कौन सी समस्या नहीं है? अच्छा, कोई भी एक सेंट्रल इकोनॉमी होगी, केंद्रीय जो अर्थव्यवस्था होती है उसके सामने तीन समस्याएं होती हैं। क्या उत्पादन हो, कैसे उत्पादन हो, या किसके लिए उत्पादन हो। What to produce, how to produce और फॉर होम टू प्रोड्यूस। तो ये तो होंगी, तो कौन सी नहीं होगी? ये नहीं होती है। तो यहां आपका आंसर ये रहेगा। 117, निम्नलिखित में से अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों को जिन्होंने यूएनओ के गठन का मार्ग प्रशस्त किया, इनका कालक्रम आपने बताना है। तो इनका कालक्रम अगर देखेंगे तो ज्यादातर बच्चे इसको गलत करके आए हैं। इनका जो कालक्रम रहेगा वो उसी तरीके से रहेगा जिस तरीके से बोर्ड ने इसको दे रखा है, यानी मास्को सम्मेलन 1943 में, तेहरान सम्मेलन यानी मास्को जो है वो 1943 के 18 से 18 से 18 नवंबर से 11 दिसंबर तक चला था। यानी इसको इसको हम यहाँ पे देखेंगे, तेहरान दिसंबर के लास्ट में हुआ, डम्बरटन जो है वो 1944 में हुआ था, और जो ये आपका याल्टा सम्मेलन है ये 4 से 11 फरवरी 1945। तो जैसे आंसर दे रखा है वैसे ऐसे क्वेश्चन में कंफ्यूज मत हुआ करो, यहाँ पर तुक्का लग सकता है। जिन बच्चों को लगता है कि वो श्योर नहीं है तो कहीं ना कहीं आप खराब मत कीजिए, ऐसे क्वेश्चनों को वो बोर्ड अपने हिसाब से सेट करके ही कई बार देता है। SAIL, Steel Authority of India Limited.
ए रहेगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 119, वन डायमेंशनल मैन, एक आयामी मानव शब्दावली किस विचारक से संबंधित है? किस व्यक्ति का यहाँ पर संबंध इसके साथ दिखाया गया है? इसके ऊपर भी काफी सारे बच्चे कंफ्यूज थे, लेकिन इसका आंसर आपका हर्बर्ट मार्क्यूज रहेगा। क्वेश्चन नंबर 120, निम्न में से किस विचारक का यह मानना है कि राष्ट्रवाद विशेष रूप से आधुनिकता से जुड़े सांस्कृतिक संयंत्रों के व्यक्ति है तथा आधुनिक संचार इस तरह के संयंत्र का एक उदाहरण है? तो यहाँ आपका आंसर आएगा कार्ल डाइच। भीतरी ग्रह है, भीतरी ग्रह के के हिसाब से आपने आंसर देना। द इनर प्लेनेट क्या है? ग्रहों के उपग्रह, गैसीय ग्रह, केवल सूर्य पृथ्वी के मध्य स्थित ग्रह, सूर्य व क्षुद्र ग्रह पेटी के मध्य स्थित ग्रह। फोर्थ आंसर रहेगा। अपसौर क्या है? अपसौर क्या है? पृथ्वी चंद्रमा से निकटतम दूरी पर हो, जब सूर्य पृथ्वी से निकटतम दूरी पर हो, जब पृथ्वी चंद्रमा से अधिकतम दूरी पर हो, जब सूर्य पृथ्वी से अधिकतम दूरी पर हो। तो इसका आंसर भी आपका फोर्थ रहेगा। क्वेश्चन नंबर 123, आसियान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? ASEAN, A S E A N, एक बड़ा संगठन। आसियान के संदर्भ में आपने कौन सा कथन सही है ये बताना है। कौन सा कथन? इसकी स्थापना 8 अगस्त सड़सठ को हुई, ठीक है। Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand इसके संस्थापक सदस्य है, बिल्कुल सही है। वर्तमान में आसियान के सदस्य देशों की संख्या 10 है। तो आपका मेरे हिसाब से आपका आंसर फोर्थ ही रहेगा। तीनों ही स्टेटमेंट इसके बारे में सही कही है। क्वेश्चन नंबर 124, निम्न में से कौन सा अंतर्वेदी ज्वालामुखी स्थलाकृति नहीं है? इंट्रूजिव वोल्केनिक लैंडफॉर्म इनमें से कौन सा नहीं है? तो कौन सा नहीं होगा? बैथोलिथ तो है, लैकोलिथ भी है, काल्डेरा, फेकोलिथ, काल्डेरा इसमें आंसर आएगा। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देगा? उपाध्यक्ष को देगा। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देगा? उपाध्यक्ष को देगा। और उपाध्यक्ष किसे देगा? लोकसभा अध्यक्ष को देगा। तो स्पीकर डिप्टी स्पीकर को, डिप्टी स्पीकर स्पीकर को। और राज्यसभा में भी यही होता है। आप देखोगे जो राष्ट्रपति है, उपराष्ट्रपति है, वो चेयरमैन को नहीं देगा, वाइस चेयरमैन को नहीं देगा, उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को देके आएगा, और जो वाइस चेयरमैन है वो उपराष्ट्रपति को दे देता है। जो राज्यसभा का चेयरमैन होता है वहां थोड़ा सा अलग है। समाजवादी अर्थव्यवस्था आपने बतानी है। समाजवादी अर्थव्यवस्था एक नियोजित अर्थव्यवस्था होती है। आपका आंसर रहेगा इसमें एक। UN, UNFCCC, United Nation Framework Convention on Climate Change कब लागू किया गया था? तो इसे कब लागू किया गया था? इसे दोस्तों 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे को लागू किया गया था। फोर्थ आंसर। क्वेश्चन नंबर 128, निम्न में से कौन सी पुस्तक जॉन रोल्स द्वारा नहीं लिखी गई? इनमें से चार किताबें हैं, तीन किताबें जॉन रोल्स की लिखी हुई हैं, एक वो बतानी जो उसने नहीं लिखी थी, कैपिटलिज्म एंड फ्रीडम उसकी नहीं लिखी हुई है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 129। 129, निम्न में से कौन सा युग्म गलत है? कौन सा जोड़ा गलत है? कार्बन डाइऑक्साइड कितनी होती है? कार्बन डाइऑक्साइड, यही जोड़ा गलत दे रखा है इसने, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड कितनी होगी? Zero point zero पॉइंट ज़ीरो थ्री, ये आंसर आएगा। तो इसका मतलब यहीं पे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री करके गलत कर दिया आपने, बाकी इसमें सारा ठीक रहेगा, तो ये आंसर रहेगा। एक अक्षैतिज मार्ग वक्र दर्शाता है कि मांग की लोच होगी, किस तरीके की मांग की लोच होगी, इकाई के बराबर होगी, इकाई से कम होगी, शून्य होगी या अनंत होगी? अनंत होगी, इन्फिनिट होगी। क्वेश्चन नंबर 131, हो सकता है कि मैं आपके विचारों से सहमत नहीं हो पाऊं, फिर भी मरते दम तक विचार प्रकट करने के आपके अधिकार की रक्षा करूंगा। यह वक्तव्य दोस्तों वाल्तेयर का है। ये स्टेटमेंट जो है वो वाल्तेयर का है। अगर इसमें थोड़ा चेंज कर देना, हो सकता है मैं आपके विचारों से सहमत नहीं हो पाऊं, फिर भी आपसे लड़ता रहूंगा, तो ये अगर आंसर होता तो फिर बार्टिक हैल का हो जाता। तो यहां भी ये आपको वर्ल्ड हिस्ट्री से क्वेश्चन उठाया गया है, थिंकर से। मध्यकालीन भारत में बंजारा कौन थे? खाद्यान्न जैसे सामानों के परिवाहक थे। ये लोग ट्रेडर हुआ करते थे, इन लोगों को ट्रेडर कहा जाता था। यहाँ पर नर्तक और संगीतकार ये उस बच्चे ने ऐसे दे लिया जैसे बंजारे गाने बजाने वाले घूमते हैं, वो सोच करके आंसर दे रखा, बट यहाँ आंसर रहेगा ए, ट्रेडर। ट्रेडर रहेगा। ये ट्रेडर भी थे, एग्रीकल्चर का भी काम करते थे, पशुपालन का भी काम करते थे, तो आमतौर पर इन्हें हम लोग इस कैटेगरी में रखते हैं। क्वेश्चन नंबर 133, अल बरूनी की किताब उल हिंद किस भाषा में लिखी गई? अरबी भाषा में लिखी गई थी। अल बरूनी की किताब उल हिंद अरबी भाषा में लिखी गई थी 1017 के अंदर। क्वेश्चन नंबर 134, स्वतंत्र रूप से स्वतंत्रता से पूर्व भारतीय कृषि क्षेत्र किस अवस्था में था? किस अवस्था में था? गतिहीन विकास था, न कोई बंटवारा जमीन का था, न कोई एग्रीकल्चर डेवलपमेंट होता था, इसे गतिहीन विकास की स्थिति माना जाता था। क्वेश्चन नंबर 135, पृथ्वी के घूर्णन से जनित बल को क्या कहा जाता है? ये क्वेश्चन मेरे हिसाब से ज्यादातर बच्चे इसको ठीक करके आए होंगे, क्योंकि कुछ क्वेश्चन है जिनके ऊपर कोई ज्यादा डाउट नहीं होता है। तो गुरुत्वाकर्षण होगा, ग्रेविटेशनल होगा। क्वेश्चन नंबर 136, प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प गंगावतरण मिलता है बादामी में, अमरावती में, महाबलीपुरम में या फिर कांचीपुरम में? आपका आंसर होगा महाबलीपुरम में। क्वेश्चन नंबर 137, निम्नलिखित में से कौन सा गणितीय माध्य नहीं है? बहुलक माध्य, गुणोत्तर माध्य या हरात्मक माध्य? तो इसमें मेरे हिसाब से बहुलक रहना चाहिए, ये आंसर आ जाएगा। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा अलग तरीके से इसको रख दिया गया है, गणित की, मैथ की पेडागोजी का पोर्शन, लेकिन हिस्ट्री के एसएसटी में डाल दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 138, सूफी संत जिसकी दरगाह अजोधन में अवस्थित है। सूफी संत का जिक्र करना है जिसकी दरगाह अजोधन में अवस्थित है, तो कौन से सूफी संत? शेख निजामुद्दीन। क्वेश्चन नंबर 139, मानचित्र के तीन घटक आपने, मानचित्र के the three components of maps are, मानचित्र के तीन घटक बताने हैं, दूरी, दिशा, संकेत, यही आंसर ठीक हो जाएगा। 140, निम्नलिखित में से कौन सा गुप्त राजा अपने मातृवंश की ओर से लिच्छवियों से संबंधित था?
चंद्रगुप्त, जिसे भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। 140 का समुद्रगुप्त, तीन ऑप्शन रहेगा। अल्पकाल में निम्न में से कौन सी एक परिवर्तनशील लागत है? अल्पकाल में निम्न में से कौन सी एक परिवर्तनशील लागत होती है? कौन सी लागत होगी? भूतकालीन ऋणों के ब्याज का भुगतान, interest payment on past borrowings. FERA का पूर्ण रूप बताना है आपने। फेरा क्या होता है? फेरा के पूर्ण रूप का यहाँ पूछा गया है। FERA foreign exchange regulation act होता है। तो इसके हिसाब से आपका आंसर यहाँ ये होना चाहिए। इसको यहाँ आप देख सकते हो फुल फॉर्म वालों को, foreign exchange regulation act. Question number 143, 143, Bharat के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया से संबंधित है? किस आर्टिकल के तहत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जाता है या जा सकता है? आर्टिकल 61। सिंधु घाटी सभ्यता की नर्तकी प्रतिमा के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? यह मोहनजोदड़ो में पाई गई थी, यह कांसे में निर्मित है, नर्तकी के बाएं हाथ में दो दर्जन से अधिक चूड़ियां हैं, इस प्रतिमा की लंबाई दो फीट है, ये इसमें ठीक नहीं है, ये आंसर रहेगा। 145, निम्न में से कौन सा स्तूप सफेद पत्थर से बना हुआ है? सफेद पत्थर से सांची का स्तूप। शीत युद्ध के संबंध निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? शीत युद्ध आपको पता है 1945 से लेकर के और उन्नीस सौ इक्यानवे तक, 1945 से उन्नीस सौ इक्यानवे तक कोल्ड वार शीत युद्ध चला। उनकी घटनाओं के बारे में पूछा है कि कौन सा सही नहीं है। ट्रूमैन सिद्धांत उन्नीस सौ सैंतालीस बिल्कुल सही है। उन्नीस सौ चौवन का सीएटो गठन बिल्कुल सही है। बगदाद पैक्ट का गठन ये भी सही है। हंगरी में सोवियत संघ ये सही नहीं है। तो इसका आंसर आपको यहां आना चाहिए था 57 की बजाय इसने 56 देना चाहिए था। तो आपका आंसर रहेगा यहां पर ये, तो इसमें आपका आंसर रहेगा फोर्थ। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 147 की तरफ। पर्यावरण संरक्षण के उद्देश्य से राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम कब लागू किया गया? एनजीटी जो भारत के अंदर नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट है वो कब लागू किया गया था? तो यहां पर आपका आंसर सीधा सीधा और साफ साफ आपको नजर आता है। एनजीटी इतना पुराना संगठन नहीं है जितना पुराना बच्चे इसको मान के चले हैं। तो इसका आंसर रहेगा अक्टूबर 2010, और अगर डेट लिखनी हो तो आपका आंसर रहेगा 18 अक्टूबर 2010। क्वेश्चन नंबर 148, दुर्बलता मंडल। दुर्बलता मंडल क्या है? मेंटल का निचला भाग, मेंटल का ऊपरी भाग, भूपटल का निचला भाग या भूपटल का ऊपरी भाग। तो इसमें आपका आंसर होगा मेंटल का ऊपरी भाग, ये इसमें आंसर रहेगा। एक सौ उनचास, निम्नांकित में से किसके अतिरिक्त सभी मांग के निर्धारक घटक हैं? वस्तु की कीमत।
संबंधित वस्तु की कीमत, पूर्ति की मात्रा या फिर आय। पूर्ति की मात्रा इसमें आंसर होगा। लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम आत्मकथा किसकी है? लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम जो आत्मकथा है वो नेल्सन मंडेला जी की है। इसे 1995 में प्रकाशित किया गया था। 1995 में प्रकाशित किया गया था। नेल्सन मंडेला को साउथ अफ्रीका का गांधी कहते हैं। भारत के तरफ से उन्हें भारत रत्न भी दिया जा चुका है। तो ये थे, थे दोस्तों आपके आज के। जिन भी साथियों को और कोई जानकारी चाहिए वो इस नंबर के ऊपर व्हाट्सएप पे मैसेज करके पूछ सकते हैं। और जितना भी कंपटीशन एग्जाम India का होता है ये वन रहेगा, one zero one zero eight. India में जितने भी कंपटीशन एग्जाम है, चाहे आपका टीचिंग के एग्जाम हो, CTET है, HTET है, DSSSB है, KVS है, या दूसरे कंपटीशन एग्जाम एसएससी, बैंक की, एनडीएस, सीडीएस जैसे हो, हर प्रकार का स्टडी मटेरियल अवेलेबल है। वीडियो को लाइक करना तो बनता है, साथियों के साथ शेयर भी करें। अगले एग्जाम की तैयारी के लिए जुट जाएं आज से ही। हम लोग आप लोगों के मदद के लिए तैयार हैं ताकि आप लोगों का सिलेक्शन करवा दिया जाए। धन्यवाद, शुभकामनाएं।